स्वागत है आप सबका live law की इस खास पेशकश courts today Hindi में। मेरा नाम है सैयद आमिर हुसैन और मैं आपको हिंदुस्तान के सभी कोर्ट से आने वाली आज की ताज़ा अपडेट्स दूंगा। आपको डिस्क्रिप्शन में इन सब खबरों के लिंक मिल जाएंगे, तो ज़रूर जाइए live law hindi पे और पढ़िए इन सब खबरों के बारे में गहराई से। इस वीडियो में हम आपको संक्षेप में सारी अपडेट्स देने की कोशिश करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। शुरुआत करते हैं एक बड़ी खबर से। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में एक न्यायिक अधिकारी के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्यवाही के आदेश को रद्द कर दिया है, ये देखते हुए कि उनके द्वारा कथित मामले से संबंधित रिकॉर्ड को निलंबन और जांच के आदेश पारित करते समय केरल उच्च न्यायालय द्वारा विचार में नहीं लिया गया था। अदालत ने कहा, इससे अनुशासनात्मक कार्यवाही की शुरुआत कानूनी रूप से अमान्य हो गई थी। न्यायमूर्ति ऋषिकेश रॉय और न्यायमूर्ति एस वी एन भट्टी की पीठ केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के एक निलंबित उप न्यायाधीश सह मुख्य न्याय न्यायिक मजिस्ट्रेट के मामले की सुनवाई कर रही थी। उनके खिलाफ 11 दोषी व्यक्तियों द्वारा केरल उच्च न्यायालय के समक्ष संविधान के अनुच्छेद 227 के तहत दो याचिकाएं दायर की गई थीं, जिसमें आरोप लगाया गया कि न्यायिक मजिस्ट्रेट के रूप में उन्होंने जांच अधिकारी की जांच किए बिना और या अभियुक्त गवाह से जिरा करने का अवसर दिए बिना दोष सिद्धि का आदेश पारित किया था। अगली खबर में दिल्ली उच्च न्यायालय के समक्ष एक याचिका दायर की गई है, जिसमें जलवायु कार्यकर्ता सोनम वांगचुक और लद्दाख के उनके सहयोगियों को पर्यावरण जागरूकता बढ़ाने और लद्दाख के लिए छठी अनुसूची का दर्जा देने की मांग के लिए 8 अक्टूबर से 23 अक्टूबर तक जंतर मंतर या किसी अन्य उपयुक्त स्थान पर शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शन करने की अनुमति की मांग की गई है। ये याचिका लद्दाख के सांस्कृतिक और पर्यावरणीय हितों की रक्षा के, के लिए काम करने वाले संगठन एपेक्स बॉडी ले द्वारा दायर की गई है। संगठन ने वांगचुक सहित लगभग 200 पदयात्रियों के साथ मार्च की शुरुआत की और लेह से नई दिल्ली तक पदयात्रा शुरू की। मुख्य न्यायाधीश मनमोहन और न्यायमूर्ति तुषार राव गडेला की खंडपीठ के समक्ष आज याचिका का उल्लेख किया गया, जिसने इससे आज के लिए सूचीबद्ध करने से इनकार कर दिया, लेकिन कहा कि मामले को कल सूचीबद्ध किया जाएगा। अगली बड़ी खबर में आम आदमी पार्टी की राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल से संबंधित महत्वपूर्ण खबर में दिल्ली की एक अदालत ने हाल ही में उन्हें और दो अन्य लोगों को 2011 में उनके खिलाफ दर्ज एक एफआईआर में बरी कर दिया है। ये एफआईआर कथित तौर पर सरकार विरोधी और लोकपाल बिल समर्थक नारे लगाने और दिल्ली पुलिस के निषेधाज्ञा आदेश के उल्लंघन पर थी। राउज एवेन्यू कोर्ट की एसीजेएम दिव्या मल्होत्रा ने मालीवाल, अरविंद गौड़ और नीरज कुमार पांडे को भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 188 लोक सेवक के आदेश की अवज्ञा और धारा 34 सामान्य इरादा के तहत अपराध से बरी कर दिया। अदालत ने कहा कि अभियोजन पक्ष किसी भी उचित संदेह के परे आरोपी व्यक्तियों की घटनास्थल पर उपस्थिति स्थापित करने में विफल रहा है, जिसका लाभ उन्हें दिया जाना था।
दिल्ली पुलिस का मामला था कि आरोपी व्यक्तियों के विरोध के कारण कनॉट प्लेस इनर सर्कल में ट्रैफिक जाम हो गया था और चेतावनी के बावजूद वो वहाँ से नहीं हटे। आरोपी व्यक्तियों को बरी करते हुए न्यायाधीश ने कहा कि पुलिस गवाहों के बेतुके मौखिक बयानों के अलावा ये दिखाने के लिए रिकॉर्ड पर कुछ भी नहीं था कि बड़े पैमाने पर जनता या मौके पर इकट्ठा हुई भीड़ को निषेधाज्ञा के बारे में कैसे सूचित किया गया था। आज की एक और महत्वपूर्ण खबर में कर्नाटक उच्च न्यायालय ने माना है कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया यानी बीसीआई के पास अधिवक्ताओं या यहाँ तक कि बार काउंसिल के सदस्यों के भाषण पर रोक लगाने वाले गैग आदेश या गैग ऑर्डर जारी करने की शक्ति ही नहीं है। न्यायमूर्ति एम नागप्रसन्ना की एकल न्यायाधीश पीठ ने कहा, बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष स्पष्ट रूप से ऐसा कोई भी आदेश पारित नहीं कर सकते हैं जो किसी भी वकील के मौलिक अधिकार को छीन लेता है। अदालत ने वरिष्ठ अधिवक्ता एस बसवराज द्वारा दायर याचिका को स्वीकार करते हुए ये बातें कही, जिन्होंने बीसीआई यानी बार काउंसिल ऑफ इंडिया द्वारा दिनांक 12 अप्रैल 2024 को जारी एक संचार पर सवाल उठाया था। बसवराज ने कर्नाटक राज्य बार काउंसिल के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के खिलाफ आधिकारिक धन के दुरुपयोग का आरोप लगाते हुए एक मामला दर्ज किया था। जाँच कार्यवाही के नतीजे आने तक बार काउंसिल ऑफ इंडिया के अध्यक्ष ने राज्य बार काउंसिल के सभी सदस्यों या किसी भी वकील को आगे कोई भी सार्वजनिक बयान देने से या घटना के संबंधित कोई भी जानकारी फैलाने से रोक दिया और बंद कर दिया और यह आदेश पारित किया। पीठ ने कहा कि संचार का निर्देश किसी व्यक्ति विशेष के खिलाफ नहीं है, बल्कि अधिवक्ताओं के समुदाय के खिलाफ है। तदनुसार अदालत ने बीसीआई द्वारा जारी आदेश के और संचार को रद्द कर दिया। दिल्ली उच्च न्यायालय ने POCSO मामलों से बचे लोगों को दिल्ली राज्य कानूनी सेवा प्राधिकरण द्वारा मुआवजा जारी करने में देरी को रोकने के लिए निर्देश जारी किए हैं। न्यायमूर्ति प्रतिभा एम सिंह और न्यायमूर्ति अमित शर्मा की खंडपीठ ने कहा कि इस मुद्दे पर POCSO अदालतों और संबंधित दिल्ली राज्य कानूनी सेवा प्राधिकरणों के बीच स्पष्ट रूप से मतभेद है। अदालत ने कहा, इस अदालत ने देखा है कि कई मामलों में विशेष योग्यता वाले जीवित बचे लोगों को भी मुआवजा जारी नहीं किया जाता है और वास्तव में संबंधित डीएलएसए को दोष सिद्धि के बारे में भी पता नहीं होता है। पीठ ने POCSO मामले में एक व्यक्ति द्वारा 2020 में दायर आपराधिक अपील में यह आदेश पारित किया। मामले में नाबालिग पीड़िता को समय पर मुआवजा जारी करने से संबंधित मुद्दे पर प्रकाश डाला गया था। एक जमीन पर कब्जे से संबंधित एक मामले की सुनवाई करते हुए मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय ने कहा कि राज्य अधिकारी गुंडों के रूप में कार्य नहीं कर सकते हैं और किसी भी व्यक्ति को उनकी संपत्ति से बेदखल नहीं किया जा सकता है और फिर दावा नहीं कर सकते हैं कि वो अवैध रूप से किसी भी व्यक्ति को कोई मुआवजा, किराया या भूमि लाभ का भुगतान नहीं करेंगे।
ऐसा देखते हुए अदालत ने फिर से पुष्टि की कि किसी को भी संपत्ति के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता है, जो ना केवल एक संवैधानिक अधिकार है बल्कि एक मानव अधिकार भी है। ये देखते हुए कि वर्तमान मामले में एक महिला को उसके स्वामित्व वाली भूमि से कथित बेदखली से संबंधित एक ये मामला सामने आया है, जो 2007 से 17 वर्षों तक लंबित था, जब अधिकारियों ने भूमि अधिग्रहण करने का निर्णय लिया था। न्यायमूर्ति जी एस आहलूवालिया की एकल न्यायाधीश पीठ ने मामले की सुनवाई की। ज्यादा जानकारी के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट करिए हमारी वेबसाइट www.livelaw.in, जहां आप इन सारी ही खबरों के बारे में अच्छे से जान सकते हैं। Live law hindi पे आपको हिंदी में सारी ताज़ा अपडेट्स भी मिल जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए और कमेंट करिए अपने व्यूज़। हमें यूट्यूब पर सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज्वाइन करिए एज अ मेंबर, और सिर्फ नवासी रुपये प्रति माह में आप हमें सपोर्ट करके legal जर्नलिज्म को प्रमोट कर सकते हैं। धन्यवाद।